हेलो दोस्तों, मैं Agrasen arya और आप देख रहे हैं आपका अपना youtube channel ARYACoaching। जैसा कि आप जानते हैं, आप यहां पर पढ़ रहे हैं इस समय एक Numerical की सीरीज जिसमें हम लोग वन बाय वन Numericals के वीडियोस आप लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं और चैप्टर वाइज आप लोग Numericals को पढ़ रहे हैं। ठीक है, ऑलरेडी हम लोग चैप्टर नंबर 1 के सारे Numericals को डिस्कस कर चुके हैं। जिस लेवल का बोर्ड एग्जाम में Numerical पूछा जाता है उस लेवल के सारे हमने क्वेश्चंस आपको समझाए हैं और साथ ही साथ में हमने वो प्रश्नों को भी सॉल्व किया है जो बोर्ड एग्जाम में आए हुए हैं। ठीक है, इसी प्रकार हम चैप्टर नंबर 2 की इस समय Numerical सॉल्व कर रहे हैं और ऑलरेडी हम लोगों ने बहुत सारे Numerical सॉल्व कर लिए हैं। आज हम लोग फिर इस क्लास में चैप्टर नंबर 2 के कुछ और बहुत ही Important numericals को डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, ये Numericals आपके बोर्ड एग्जाम में आए हुए भी हैं और बहुत ही Important numericals हैं, तो आपके लिए ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। आप बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, इस क्लास को पूरा देखिएगा। ठीक है, और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करिएगा और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आप हमारे साथ पूरी मैथ और फिजिक्स पढ़ सकते हैं। इस समय Numerical की क्लास चल ही रही है और पूरी की पूरी फिजिक्स आपकी चैनल पर उपलब्ध है बिल्कुल फ्री में। ठीक है, तो आप वहां पर एंजॉय कर सकते हैं। ठीक है, आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज के क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक बात और मैं बता देना चाहता हूं कि अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमसे उस प्रॉब्लम को शेयर भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना है क्या, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहां पर हमारा इंस्टा, Instagram आईडी का लिंक दिया है, वहां पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और अगर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें वहां पर शेयर करेंगे यदि, तो हम उसका जरूर जवाब देंगे। ठीक है, और साथ ही साथ में अगर आप हमारे पीडीएफ फाइल्स डाउनलोड करना चाहते हैं हमारी कोचिंग की, तो आप हमारे Telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और पीछे वाले videos को अगर देखना है तो देखिए, पिछले वाले videos आप सीरियल से देखिएगा तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा, मैंने ये बहुत बार कहा, ठीक है। और अगर आप प्रीवियस वीडियो देखना चाहते हैं तो भैया डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दिया गया है, ठीक है, उस पर क्लिक करिए, पिछला वाला वीडियो देखिए, या फिर आप चैनल की playlist में जा करके भी देख सकते हैं। ठीक है, चलो आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। और आज की क्लास का पहला Numerical मैंने लिख करके रखे हुए Numericals, ठीक है। आज हम पहला Numerical वो Numerical लेंगे जो ऑलरेडी हम लोगों ने कल वाले दिन डिस्कस किया था, मतलब सेम वही नहीं है, उसी टाइप का Numerical है और आपको इस क्वेश्चन को अपने आप सॉल्व करना चाहिए। मेरे ख्याल से आपको करना ही चाहिए, क्योंकि बिल्कुल सेम इसी प्रकार का क्वेश्चन मैंने कल वाले दिन, मतलब पिछली वाले क्लास में आपको पढ़ाया था। ठीक है, तो अगर आपने लगा लिया तो बहुत ही अच्छी बात है, इसका मतलब है आप ध्यान से पढ़ाई कर रहे हैं। और याद रखिएगा, बैठ जाइएगा, बैठ करके ही पढ़िएगा, पेन कॉपी हाथ में होना चाहिए और उसके बाद में क्लास को देखना शुरू करिए। चलो पहला Numerical आपके सामने मैं बोल रहा हूं। दिया गया है एक बिंदु जिसका द्रव्यमान चार दशमलव आठ गुणा दस की पावर माइनस दस ग्राम है, ठीक है, जिस पर आवेश दो दशमलव चार गुणा दस की पावर माइनस अठारह कूलाम है। दो क्षैतिज आवेशित प्लेटों के बीच संतुलन अवस्था में लटकी है। प्लेटों के बीच की दूरी एक सेंटीमीटर है, तो प्लेटों के बीच विभवांतर ज्ञात कीजिए। सेम इसी प्रकार का क्वेश्चन मैंने पिछले वाली क्लास में आपको समझाया था, बिल्कुल इसी प्रकार का क्वेश्चन था, इसी प्रकार की बिल्कुल उसमें लैंग्वेज थी। और अगर आप इसको कर पा रहे हैं तो समझ लो कि आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। इसको अपने आप जरूर ट्राई करिएगा, ठीक है। और अगर लेटे हैं तो भैया बैठ जाओ, बैठ करके पेन कॉपी ले करके बैठिए और आराम से क्वेश्चन को सॉल्व करके देखिए, ठीक है। मैं दोबारा इस क्वेश्चन को पढ़ रहा हूं। क्या है, एक बिंदु आवेश जिसका द्रव्यमान कितना है, द्रव्यमान दिया है चार दशमलव आठ गुणा दस की पावर माइनस दस ग्राम। मैं यहां पर लिख देता हूं कि बिंदु का जो द्रव्यमान है वो कितना है, द्रव्यमान को कहां से लिखेंगे, एम से। सो एम इक्वल टू दिया है चार दशमलव आठ गुणा दस की पावर माइनस दस ग्राम। ओके, सो चार दशमलव माइनस दस, चार दशमलव आठ गुणा दस की पावर माइनस दस ग्राम। आगे बताया गया जिस पर आवेश, इस बिंदु पर आवेश कितना है, तो आवेश को हम काहे से लिखते हैं, क्यू से। तो इस पर आवेश बताया गया है two point four, two point four into ten to power minus का एटीन कूलाम, कितना, अठारह कूलाम, ठीक है। तो ये इस पर आवेश है। दो क्षैतिज आवेशित प्लेटों के बीच संतुलन की अवस्था में लटकी है, दो प्लेटों के बीच में लटका है। और मैंने इसी प्रकार का क्वेश्चन बताया था, दो प्लेटें इस प्रकार से होंगी। मान लिया एक है हमारी धनावेशित प्लेट, एक है धनावेशित प्लेट और एक है ऋणावेशित प्लेट, और इनके बीच में ये द्रव्यमान लटका हुआ है, मतलब ये आवेशित कण लटका हुआ है। लटकने का कारण मैंने आपको बताया था आखिर क्यों इनके बीच में लटका होगा, क्योंकि यहां पर एक जो बल कार्य कर रहा होगा भार वाला, जिसे हम mg कहते हैं, वो नीचे की ओर कार्य कर रहा होगा, और यहां पर वैद्युत बल एक ऊपर की ओर कार्य कर रहा होता है, जिसे F बराबर में Q इंटू ई कहते हैं, ठीक है। ये वैद्युत बल कार्य करता है और ये लटकेगा तभी जब वैद्युत बल इस mg मतलब भार के बराबर हो जाएगा। मैंने ये बिल्कुल इसी क्वेश्चन को, मतलब इसी लेवल का क्वेश्चन या इसी प्रकार का क्वेश्चन पिछले वाली क्लास में डिस्कस किया था, अगर आपने देखी है तो आपको याद आ ही गया होगा, ठीक है। आगे बताया गया है प्लेटों के बीच की दूरी एक सेंटीमीटर है। भाई प्लेटों के बीच की दूरी कितनी है, एक सेंटीमीटर है, तो इनके बीच की दूरी को हम लोग लिख देते हैं एक सेंटीमीटर।
ठीक है। सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे तो एक गुणा दस की पावर माइनस दो मीटर भी हो जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना था, प्लेटों के बीच विभवांतर ज्ञात करना है। हम लोग विभवांतर ज्ञात करेंगे, अर्थात V आपको ज्ञात करना है। इसके लिए मैंने पिछली वाली क्लास में बताया ही था कि वैद्युत बल किसके बराबर करना है आपको, ये मतलब mg के बराबर में, मतलब F इक्वल टू एम जी, और F मतलब यहाँ पर वैद्युत बल होगा। वैद्युत बल का वैल्यू क्या रखेंगे, Q into E equal to M G. मैंने बताया था हमें विभवांतर ज्ञात करना, यहाँ पर तो विभवांतर कहीं पर दिख नहीं रहा है, लेकिन हमें पता है कि E is equal to होता है V अपान L, और यहाँ पर V अपान D, D यहाँ पर इनके बीच की दूरी है, प्लेटों के बीच की दूरी, ठीक है, जिससे हम ये लिख रहे हैं। तो यहाँ पर Q इंटू में E की जगह पर V upon D equal to M G, हमें फाइंड आउट करना है V, ठीक है, तो D उधर कर देते हैं, Q अपान में कर देते हैं, तो V इक्वल टू क्या बन जाएगा, M G इंटू में D जाएगा, अपान में Q जाएगा, और बस वैल्यू पुट करिए और आंसर आ जाएगा। V इक्वल टू एम का वैल्यू, M क्या है भाई, तो M दिया गया है चार दशमलव आठ गुणा दस की पावर माइनस दस ग्राम है भाई, और इसको किलोग्राम में बदलिए। जब ग्राम को किलोग्राम में बदलते हैं तो ten to power minus three से मल्टीप्लाई करते हैं। किससे, ten to power minus three से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये काहे में बदल जाएगा, किलोग्राम में बदल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम 10 की पावर माइनस तीन से इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये किसमें हो गया, ये किलोग्राम में हो गया, ठीक है। इसके बाद में d, d का वैल्यू क्या दिया है, तो d का वैल्यू है हमारा एक गुणा दस की पावर माइनस दो, और अपान में q, q का वैल्यू क्या दिया है, तो q का वैल्यू दिया है two point four into ten to power minus का एटीन, ओके, ये हो गया। अब यहाँ पर दशमलव से दशमलव कैंसिल आउट कर सकते हैं, चौबीस दूना अड़तालीस ये दो हो जाएगा, तो इधर हम लिख देते हैं कि v इक्वल टू क्या आएगा, टू, टू ये बचा, इंटू में टेन टू पावर माइनस का टेन ये, माइनस का थ्री ये, तो माइनस का थर्टीन, थर्टीन और माइनस का टू और ये, तो थर्टीन टू माइनस का फिफ्टीन हो जाएगा। अपान में क्या हो जाएगा, टेन टू पावर माइनस का एटीन, और तो कुछ नहीं बचा है, नहीं बचा, ठीक है। तो ये बनेगा टू इंटू में ten to power minus fifteen और ऊपर जाएगा ten to power plus eighteen, तो ये बनेगा हमारा आपका two into ten to power three, okay. और two into ten to power three का मतलब है टू थाउजेंड वोल्ट, ठीक है। तो इनके प्लेटों के बीच का विभवांतर कितना होगा, 2000 वोल्ट। बहुत इजी क्वेश्चन था, ऐसा ही क्वेश्चन पिछले वाले क्लास में हमने आपके साथ डिस्कस किया था, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपने कर ही लिया होगा इस क्वेश्चन को, अगर नहीं किया था तो आप एक बार स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अच्छे से इसको दोबारा समझ सकते हैं, ठीक है। चलो आगे की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं और अगला क्वेश्चन आप लोग लगाएंगे। बहुत इजी है, मैंने जितने भी फॉर्मूले आपको समझाए थे पहली वाली क्लास में, उन्हीं सब फॉर्मूलों पर बेस आपका Numerical आ रहा है। बस इतना याद रखिएगा कि कहां पर कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करना है ये आपको समझना होता है और यही मेन कॉन्सेप्ट होता है। देखिए physics में मेन काम यही होता है कि कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करें, यही तो पता हो जाए तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। और ये आपको कैसे पता चलेगा, तो इसके लिए मैंने बताया था कि क्लास चैप्टर नंबर 2 की क्लास 1 जो आई थी, ठीक है, उसको ज़रूर देखिए। हमने उसमें सारे फॉर्मूले डिस्कस किए थे और बताया था कि कहां पर कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल होगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको ध्यान में रखना है कि आपको कैसे मेन कॉन्सेप्ट होता है कि आप क्वेश्चन को समझ पा रहे हैं कि नहीं। सॉल्व करना मेन बात नहीं है, बल्कि समझना मेन बात होती है प्रश्न को, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, मैं आपके सामने पढ़ रहा हूं। बोला गया है एक समांतर प्लेट संधारित्र की प्रत्येक प्लेट का क्षेत्रफल 100 सेंटीमीटर स्क्वायर है। समांतर प्लेट संधारित्र की प्रत्येक प्लेट का क्षेत्रफल कितना है, 100 सेंटीमीटर स्क्वायर है तथा दोनों प्लेटों के बीच विद्युत क्षेत्र की तीव्रता 100 न्यूटन प्रति कूलाम है। ओके, प्लेट पर कितना आवेश है, आपसे पूछा गया है कि प्लेट पर कितना आवेश है, ठीक है। और निर्वात की विद्युतशीलता का वैल्यू इन्होंने दे दिया है, एप्सिलॉन not का value eight point eight five into ten to power minus twelve coulomb square प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर। ये अगर नहीं देता फिर भी हम लोगों को पता ही होता है, ठीक है। चलो क्या क्या दिया है, सबसे पहले वैल्यूज नोट कर लें, उसके बाद में देखते हैं कि फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करना है। भाई क्या है, एक समांतर प्लेट संधारित्र की प्रत्येक प्लेट का क्षेत्रफल 100 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो क्षेत्रफल को हम काहे से लिखते हैं, क्षेत्रफल को लिखते हैं ए से। तो ए कितना दिया गया है, 100 सेंटीमीटर स्क्वायर। और भैया हमें सेंटीमीटर नहीं चाहिए होता है, मैंने बताया सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में बदलिए। भैया सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए टेन टू पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई करते हैं, लेकिन सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में बदलने के लिए ten to power minus two के स्क्वायर से गुणा करना पड़ेगा। इसका मतलब टेन टू पावर माइनस टू का स्क्वायर क्या होता है, ten to power minus four. So ten to power minus four से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ten to power minus four. Okay, तो ये काहे में बदल गया अब, मीटर स्क्वायर में। ओके, इतना हो गया। इसके बाद में बताया है तथा दोनों प्लेटों के बीच विद्युत क्षेत्र की तीव्रता 100 न्यूटन प्रति कूलाम है। कितनी है, दोनों प्लेटों के बीच विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हम काहे से लिखते हैं, ई से। कितना है, 100 न्यूटन प्रति कूलाम, ठीक है, 100 न्यूटन प्रति कूलाम है। तो प्लेट पर कितना आवेश है आपको ज्ञात करना है कि प्लेट पर कितना आवेश है, ठीक है। और एप्सिलॉन not का वैल्यू आपको दिया गया है और प्लेट पर आवेश की मात्रा ज्ञात करनी है। आप याद करिए जब आपको समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का फॉर्मूला पढ़ाया गया था तो समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता से यहां पर कोई लेना देना वैसे नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपको पता है यहां पर समांतर प्लेट संधारित्र की तो बात की गई है, लेकिन उसकी धारिता से कोई लेना देना नहीं है। हमें क्या ज्ञात करना है? हमें तो आवेश ज्ञात करना है और यहां पर धारिता दी भी नहीं गई है। तो हम क्या करेंगे, हमें पता है वैद्युत क्षेत्र, किन्हीं दो प्लेटों के बीच में वैद्युत क्षेत्र का वैल्यू क्या होता है, मैंने ये आपको बताया है कई बार चैप्टर नंबर वन में भी और कल वाली क्लास में भी हम लोग ऐसे डिस्कस कर रहे थे कि अगर दो प्लेटें हों, एक धनावेशित हो, भाई संधारित्र है तो एक धनावेशित और एक ऋणावेशित प्लेट तो होगी ही, सिंपल सी बात है। एक धनावेशित प्लेट है तो एक ऋणावेशित प्लेट है संधारित्र, तो बीच में किसी भी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का वैल्यू पूछे आपसे तो E is equal to क्या होता है, Q upon A epsilon naught. ये फॉर्मूला होता है संधारित्र की प्लेटों के बीच वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है। E is equal to Q upon A epsilon naught. यहां पर हम यही फॉर्मूला लगाएंगे, क्या लगाएंगे, E is equal to Q upon A epsilon naught, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है भाई। अब हमें यहां पर क्या ज्ञात करना है, Q ज्ञात करना है, आवेश ज्ञात करना है तो A epsilon not की गुणा कर देते हैं। सो Q equal to क्या हो जाएगा, E के मल्टीप्लाई में जाएगा A और एप्सिलॉन not. अब बस वैल्यू रख दीजिएगा और आंसर आ गया, ठीक है। E का वैल्यू क्या है, तो E का वैल्यू है आपके पास 100 गुणे में A का वैल्यू क्या है, तो A का वैल्यू है आपके पास 100 गुणे 10 की पावर माइनस चार, और एप्सिलॉन not का वैल्यू क्या है, एप्सिलॉन not का वैल्यू आपको पता ही होता है, लेकिन क्वेश्चन में दिया भी गया है, आठ दशमलव आठ पाँच गुणे में दस की पावर माइनस बारह न्यू कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये होता है। इसके बाद में हम इसको अगर हल करें तो क्या बनेगा, 10 की पावर 2 ये है, 10 की पावर 2 ये है, तो 10 की पावर प्लस की 4 हो गई और 10 की पावर माइनस की 4 तो ये है ही, इंटू में eight point eight five into ten to power minus का 12। 10 की पावर 4 प्लस की और माइनस की ये कैंसिल आउट हो जाएगी, एक तरीके से हम कह सकते हैं कि 10 की पावर 0 बच जाएगी, 4 से 4 घड़े 0, 0, 10 की पावर 0 का वैल्यू 1 हो जाएगा। तो इसका मतलब है इनका काम तो हो गया खत्म, बचा क्या आपके पास eight point eight five into ten to power minus का 12 कूलाम, ठीक है। तो ये आपका आ गया आवेश की संधारित्र की प्लेटों पर कितना आवेश होगा, eight point eight five into ten to power minus twelve coulomb आवेश होगा। ओके, बहुत इजी क्वेश्चन था, बस आपको समझना था कि आपको करना क्या है, ठीक है। मेन कॉन्सेप्ट आपको कैलकुलेशन करना नहीं होता है, मेन चीज है कि आपको फार्मूला कौन सा इस्तेमाल करना है, बस ये आपको दिमाग में लाना होता है, ठीक है। तो ये बहुत जरूरी है और दिमाग में बैठा लीजिए ये सारी बातें, ठीक है। आगे की बात करते हैं और अगला क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, इसको भी आसानी से हम लोग सॉल्व कर पाएंगे। मुझे उम्मीद है कि बहुत ही इजी क्वेश्चंस इस प्रकार के मिलेंगे और यही आपके बोर्ड एग्जाम का लेवल होता है, ठीक है। इससे बड़े क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं आते हैं भाई, बिल्कुल इसी लेवल का आता है और ये बोर्ड एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं, ठीक है। चलो आगे की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने मैं बोल रहा हूं, एक गोलाकार चालक की त्रिज्या 9 सेंटीमीटर स्क्वायर है। बहुत इजी क्वेश्चन है, आप करेंगे, ठीक है। क्या बोला गया, एक गोलाकार चालक की त्रिज्या 9 सेंटीमीटर है, इसकी धारिता तथा उस आवेश की गणना कीजिए जिससे इसका विभव 100 वोल्ट हो जाता है। 100 वोल्ट है या 1000 वोल्ट था, मुझे कुछ क्लियर नहीं है, शायद 1000 था, ठीक है। तो मिटा हुआ है इसमें, ठीक है, देख लेंगे। क्या है, एक गोलाकार चालक की त्रिज्या 9 सेंटीमीटर है। 9 सेंटीमीटर अगर चालक की त्रिज्या है तो गोलाकार चालक की त्रिज्या को हम काहे से लिख सकते हैं, आर से लिख सकते हैं, ठीक है। तो गोलाकार चालक की त्रिज्या को हम लिख देते हैं आर से, कितना है, 9 सेंटीमीटर। 9 सेंटीमीटर को मीटर में बदलें तो क्या हो जाएगा, 9 गुणा दस की पावर माइनस का 2 मीटर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके बाद में इसकी धारिता क्या ज्ञात करना है, इसकी धारिता मतलब सी ज्ञात करना है। और इसके बाद में यदि इसका आगे ये पूछा गया है कि इसके सॉरी धारिता ज्ञात कीजिए और उस पर आवेश की गणना कीजिए जिससे इसका विभव 100 वोल्ट हो जाए। मतलब इस पर कितना आवेश दिया जाए कि इसका विभव 100 वोल्ट हो जाएगा। मतलब आवेश की मात्रा ज्ञात करना है कब, जब इसका विभव 100 वोल्ट हो जाए तब, ठीक है, 100 वोल्ट हो जाए तब, ओके। अब 100 है या 1000 है वो कोई बात नहीं है, 100 है तो 100 के अनुसार से हम आंसर लाते हैं, 1000 होगा तो वहां पर आप 1000 रख करके आंसर तो ले ही आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हम सॉल्व करते हैं 100 के हिसाब से, ठीक है। तो यहां पर बताया गया था आर दिया है, त्रिज्या दी गई है, ठीक है, आपसे धारिता पूछी गई है। अब बस आपको यहां पर यह पता होना चाहिए कि कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल होगा। आपने अगर सारे फॉर्मूले पढ़े होंगे, पहली वाली क्लास देखी होगी चैप्टर नंबर 1 की, जहां पर हमने फार्मूले का डिस्कस किया था, तो वहां पर हमने बताया था कि जब भी किसी गोले की चालक, गोलीय चालक की धारिता की बात करेगा, विलगत गोलीय चालक हो या किसी गोले की बात करेगा कि गोले की धारिता क्या है, तब आपको फार्मूला कौन सा लगाना है। आपके पास एक ही फार्मूला मैंने लिखवाया था कि धारिता का फार्मूला था C इक्वल टू भैया four pi epsilon naught, four pi epsilon naught into में आर। ये धारिता का फार्मूला होता है जब गोलीय चालक की बात करेगा, ठीक है। और ये फॉर्मूला मैंने आपको लिखवाया था, ठीक है। तो ये गोलीय चालक की धारिता है, इसका फॉर्मूला। अब आपको फोर पाई एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू पता होना चाहिए। इस प्रकार के क्वेश्चन एक और हम करा चुके हैं।
फोर पाई एप्सिलॉन not का वैल्यू क्या होगा, तो आपको पता है कि one upon four pi epsilon naught का वैल्यू होता है nine into ten to power nine. तो फोर पाई एप्सिलॉन not का वैल्यू क्या हो जाएगा, इसको पलट देंगे तो ये बन जाएगा one upon nine into ten to power nine, बस यही लिख देते हैं। तो सी इक्वल टू क्या बनेगा, फोर पाई एप्सिलॉन not का वैल्यू होगा one upon nine into ten to power nine, और यहाँ पर आर, आर का वैल्यू क्या है, तो नौ गुणा दस की पावर माइनस का दो है, नौ से नौ कैंसिल आउट, सी बराबर में एक गुणे में दस की पावर माइनस दो है, और दस की पावर नौ को ऊपर ले जाओगे माइनस का नौ हो जाएगा, तो सी बराबर एक गुणा दस की पावर माइनस का ग्यारह फैरड हो जाएगा। तो ये हमारा आंसर आ गया, इसकी धारिता कितनी होगी, एक गुणा दस की पावर माइनस ग्यारह फैरड। ठीक है, तो ये तो आपके इसकी धारिता का फॉर्मूला आ गया। अब धारिता अगर आ गया है तो और आपको क्या ज्ञात करना है, अभी आपको आवेश ज्ञात करना है। आवेश आपको ज्ञात करना है और धारिता आपको पता है, विभव आपको पता है, तो आवेश ज्ञात करने में बिल्कुल देरी नहीं लगानी है। आपको पता ही होगा कि आपने फॉर्मूला पढ़ा था आवेश और Q और V के पदों में, मतलब V, Q और C के पदों में एक फॉर्मूला पढ़ा था, C बराबर में Q अपान V। ये फॉर्मूला था संधारित्र की धारिता। जब मैंने धारिता का फॉर्मूला, बेसिक फॉर्मूला यही था। यहां से अगर आवेश फाइंड आउट करना होता है तो भैया आप क्या करोगे, Q equal to C into V हो जाएगा, ये याद रखिए ना, Q is equal to C into V। तो यहाँ पर हमें अगर आवेश ज्ञात करना है तो हम क्या करेंगे, आवेश Q बराबर में C into V, तो Q बराबर में C कितना है, तो C है भैया एक इंटू दस की पावर माइनस ग्यारह, और V कितना करना है, विभव करना है सौ, तो यहाँ पर सौ कर दिया। सौ का मतलब आप बताइए, तो सौ का मतलब होगा दस की पावर दो, यहाँ पर दो घट जाएंगे तो दस की पावर माइनस का नौ कूलाम, ये आवेश आ जाएगा चालक पर। ओके, तो चालक पर आवेश भी हमने निकाल लिया, इसकी धारिता भी निकाल ली। बहुत इजी क्वेश्चन था, आपने अब आसानी से कर लिया होगा, मुझे उम्मीद है। ठीक है, कर लिया ना, इसको स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसी प्रकार का बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, ठीक है, और इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं, बस अपने आप जरूर करिएगा। मैं बार बार कह रहा हूं, केवल वीडियो देखने से कुछ नहीं होने वाला। आप अपने आप जब तक क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं करते हैं तब तक आपके दिमाग में घुसेगा नहीं। आपको भले ही लग रहा हो कि मुझे सब कुछ समझ में आ रहा है, लेकिन जब आप अपने आप करने बैठेंगे ना तो आपका दिमाग हिल सकता है। ठीक है, तो इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने आप क्वेश्चंस को ज़रूर ट्राई करिए। ठीक है, और यहाँ पर कंटिन्यूसली ऐसे ही पढ़ते रहिए, हर क्वेश्चन को अप, अपने आप ट्राई करने का प्रयास जरूर करिए, जिससे आपको बहुत अच्छे से फिर समझ में आने लगेगा, आपको फील होने लगेगी फिजिक्स। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन लेते हैं, और लेकिन लेट करके ना पढ़ना। मैं बार बार कहता हूं कि लेट करके आपको वीडियो नहीं देखना है, बैठ जाइए, पेन कॉपी लेके सॉल्व करिए। ठीक है, चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो भी हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आपके सामने है, 100 माइक्रोफैरेड का समांतर प्लेट संधारित्र, 100 माइक्रोफैरेड का समांतर प्लेट संधारित्र 400 वोल्ट तक आवेशित है, मतलब इसको वोल्टेज क्या दिया गया है, 400 वोल्ट, ठीक है। तो 100 माइक्रोफैरेड का समांतर प्लेट संधारित्र 400 वोल्ट तक आवेशित है। यदि इसकी प्लेटों के बीच की दूरी आधी कर दें, प्लेटों के बीच की दूरी क्या कर दें, आधी कर दें, तो प्लेटों के बीच नया विभवांतर क्या होगा आपको यह बताना है, और इसकी संचित ऊर्जा में क्या परिवर्तन होगा आपको यह भी बताना है, ठीक है। सबसे पहले क्या बताया गया है, एक संधारित्र है 100 माइक्रोफैरेड का, मतलब संधारित्र की धारिता दी गई है, ठीक है। संधारित्र की धारिता मैं यहां पे लिख देता हूं, संधारित्र की धारिता, संधारित्र की धारिता कितनी है, 100 माइक्रोफैरेड, ओके। आपको फैरेड में चेंज करना है तो आप जानते हैं ten to power minus six से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद में 400 वोल्ट तक आवेशित है, इसको जो वोल्टेज दिया गया है वो कितना है, 400 वोल्ट, ओके। आगे क्या बताया गया है, यदि इसकी प्लेटों के बीच की दूरी आधी कर दें, अभी जो भी प्लेट के बीच की दूरी थी अब उसकी आधी कर देना है प्लेटों के बीच की दूरी, और जैसे ही प्लेटों के बीच की दूरी आधी करेंगे तो प्लेटों के बीच नया विभवांतर क्या होगा, विभवांतर तो चेंज होगा ही होगा भाई, सिंपल सी बात है। अब इसका नया विभवांतर क्या हो जाएगा आपको बताना है। जब प्लेटों के बीच की दूरी आधी कर देंगे, मान लिया जब दूरी डी थी, माना हम लिख देते हैं माना प्रारंभ में, प्रारंभ में प्लेटों के बीच की दूरी, मैं लिख देता हूं प्लेटों के बीच की दूरी, प्लेटों के बीच की दूरी कितनी, डी मान लिया। अब दूरी को अगर हम आधा कर दें, पहले की दूरी की आधा कर दें, ये प्लेटों के बीच की दूरी डी पहले थी और डी डैश बाद वाली दूरी है, जिससे हमने क्या कर दिया, पहले से आधा कर दिया है। तो अब जब आधा कर दिया गया है तो अब इसका विभवांतर क्या हो गया है, अब विभवांतर तो बदल गया होगा, अब इसका विभवांतर क्या हो गया है ये आपको बताना है। और इसके बाद में उसकी ऊर्जा में क्या परिवर्तन हुआ है, भाई ऊर्जा भी बदल जाएगी तब क्या होगी। जरा क्वेश्चन को समझिए। इसने बोला था एक समांतर प्लेट संधारित्र है, समांतर प्लेट संधारित्र है मतलब एक संधारित्र था जिनके प्लेटों के बीच की दूरी पहले थी डी, ठीक है, इस पर प्लस का आवेश रहा होगा भाई, इस पर माइनस का आवेश रहा होगा, संधारित्र है तो आवेश तो होगा ही होगा, ठीक है। क्यों आवेश होगा, क्योंकि इनके सिरों पर वोल्टेज दिया गया था, 400 वोल्ट का विभव था और धारिता इसकी कितनी थी, 100 माइक्रोफैरेड की थी, ठीक है। अब इसका, इसके सिरों पर जो भी वोल्टेज था वो क्या था, 400 वोल्ट था। अब बताया गया प्रारंभ में दूरी, सॉरी आपको बताया गया है कि यदि इसके प्लेटों के बीच की दूरी आधी कर दें, अभी जितनी दूरी पर प्लेटें हैं उसकी आधी दूरी पर प्लेटों को अगर रखा जाए तो आपको बताना है कि प्लेटों के बीच का इसके विभवांतर क्या हो जाएगा आपको तब बताना है, ठीक है। अभी विभवांतर तो 400 वोल्ट है पता है, लेकिन जब प्लेटों के बीच की दूरी आधी कर देंगे तब विभवांतर क्या हो जाएगा आपको ये डिराइव करना है। अब हम इसको कैसे करेंगे, ध्यान से देखिएगा। दूरी केवल चेंज कर रहे हैं और कुछ नहीं। जब दूरी चेंज करेंगे तो विभवांतर चेंज होगा, सिंपल सी बात है। धारिता भी बदल जाएगी, ये भी बात सही है, ठीक है। जब भैया प्लेटों के बीच की दूरी को हम कम करेंगे या ज्यादा करें, दूरी में परिवर्तन करेंगे, प्लेटों के बीच की दूरी में जब भी परिवर्तन होता है तो क्या-क्या बदलता है, याद रखिए क्या-क्या बदलता है, विभवांतर बदलेगा, धारिता भी बदलेगी। क्या नहीं बदलेगा, आवेश नहीं बदलेगा। प्लेटों पर जितना आवेश है, हम आवेश की मात्रा नहीं बढ़ाने जा रहे हैं, केवल और केवल उनके प्लेटों के बीच की दूरी में परिवर्तन करने जा रहे हैं। तो आवेश नहीं बदलेगा, हम जो नहीं बदलेगा वो चीज पहले निकाल लें। मतलब जो प्लेटें जब दूर थीं तब भी आवेश वही होगा, जब प्लेटें पास में आ जाएंगी तब भी आवेश वही होगा, आवेश में कोई चेंजमेंट नहीं होगा। तो हम यहां पर लिख लेते हैं पहले आवेश कितना है, सबसे पहले ये निकाल लेते हैं। तो आवेश निकाल लेंगे, आवेश मतलब प्लेटों पर आवेश, प्लेटों पर आवेश Q बराबर में C इंटू we. अभी मैंने बताया ना C is equal to Q upon V होता है, तो Q बराबर में C इंटू we, तो Q इक्वल टू क्या हो जाएगा भैया, C कितना है तो C है 100 माइक्रोफैरेड है, ten to power minus four sorry six कर दीजिए, और V कितना है तो V है 400 वोल्ट। ओके, सो Q बराबर में यहां पर हो जाएगा 4 पर 4 0 इंटू में ten to power minus six, तो ये बनेगा 4 0 इसको दे देंगे तो 4 गुणा दस की पावर माइनस का 2 कूलाम। ओके, इतना आवेश इस पर उपस्थित है, किस पर, संधारित्र पर। ओके, तो संधारित्र की प्लेट पर कितना आवेश है, चार गुणा दस की पावर माइनस दो कूलाम का आवेश है। ये अब भी आवेश है और जब दूरियों को दूर पास पास में कर देंगे तब भी यही आवेश रहने वाला है, आवेश में कोई चेंजमेंट नहीं होगा। लेकिन आप याद रखिएगा कि दूरी जब दूरी जो होती है वो घटाते हैं तो धारिता पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये मैंने आपको कभी ना कभी बताया जरूर होगा। जब भी प्लेटों के बीच की दूरी घटाते हैं तो धारिता हमेशा क्या होती है, बढ़ती है। दूरी घटाएंगे तो धारिता क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी कि घट जाएगी, बढ़ जाएगी। भाई सिंपल सी बात है, हमें पता है धारिता का फॉर्मूला C बराबर में क्या होता है, C बराबर में समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का फॉर्मूला था C बराबर में A epsilon naught upon D, ये फॉर्मूला होता है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता। पहला वाला वीडियो देखिएगा, उसमें मैंने फार्मूले सारे डिस्कस किए थे, तब मैंने ये भी बात बताई थी, ठीक है। अब दूरी, अभी धारिता इतनी है और इस धारिता को क्या लिखा गया है, 100 माइक्रोफैरेड। ये धारिता कितनी है, 100 माइक्रोफैरेड। अब जरा ध्यान से देखिए, इसकी मैं बात करूं, अब दूरी बदल दी जाएगी तो ये मान लिया अभी धारिता थी, अब सी डैश की अगर हम बात करें, जब दूरी चेंज हो जाएगी, जब दूरी को डी डैश कर दिया जाएगा तब क्या हो जाएगा भैया, क्षेत्रफल तो बदला नहीं जाएगा, केवल दूरी बदली जाएगी, डी डैश कर देंगे। समीकरण दो, ठीक है। पहले धारिता इतनी थी A epsilon naught upon D, अब धारिता कितनी है A epsilon naught upon D dash, ठीक है। इनको अगर मैं डिवाइड करूं तो सी अपान सी डैश बराबर में क्या होगा भैया, ये कैंसिल आउट होगा, वन अपान डी और अपान में वन अपान डी डैश, तो ये बनेगा C upon C dash equal to D dash upon D, यही होगा ना, यही होगा। तो यहां पर अब मैं बता रहा हूं डी डैश का मतलब क्या है, डी बटे दो, यहां पर लिखिए आप डी बटे दो, तो सी अपान सी डैश बराबर में डी डैश की जगह पर डी बाई टू और अपान में डी, तो डी से डी कैंसिल आउट होगा, तो सी अपान सी डैश बराबर में वन बाई टू, अर्थात हम कह सकते हैं सी डैश बराबर में टू सी। सी डैश बराबर क्या होगा, टू सी, धारिता का दुगना, पहली वाली धारिता की दुगनी हो जाएगी। दूरी आधी करेंगे धारिता डबल हो जाएगी, दूरी आधी किया तो क्या हुआ, धारिता डबल हो गई, ठीक है। अब धारिता डबल हो गई तो विभवांतर कितना हो गया ये हमें निकालना है। ध्यान से देखिएगा, अभी पहले वाला आवेश ये है, बाद वाला आवेश क्या होगा, तो बाद वाला आवेश भी यही रहेगा, लेकिन धारिता और विभवांतर उस समय बदल चुके होंगे। मैंने बताया आवेश नहीं बदलेगा, धारिता और विभवांतर बदल जाएंगे। तो अगर मैं पहले वाले आवेश की बात किया तो Q बराबर में CV लगाया, बाद वाले आवेश की बात करेंगे तो Q बराबर में C डैश और V डैश बताएंगे, क्योंकि अब धारिता भी बदल चुकी होगी, विभवांतर भी बदल चुका होगा, लेकिन आवेश नहीं बदला होगा, ठीक है ना। ये रख दिया। अब हम यहां पर क्या करेंगे, Q का वैल्यू हमें तो पता ही है कितना है भैया, निकाल चुके हैं चार गुणा दस की पावर माइनस दो, और C डैश का वैल्यू हमें पता है टू सी है, तो लिख देते हैं भैया बराबर में, दूसरा पेन चेंज कर ले कर लेते हैं। C डैश का वैल्यू क्या है, तो C डैश मतलब टू सी और V डैश आपको ज्ञात ही करना है, ठीक है। टू सी को अपान में लाइए, यहां पर हम लिख देते हैं, तो यहां पर v डैश इक्वल टू क्या बन जाएगा, four into ten to power minus का टू अपान में टू सी, सी का वैल्यू रखिएगा टू टू जा four, so v dash equal to two into ten to power minus two अपान में क्या होगा, दिख रहा है ना यहाँ पे, दिख रहा है, हाँ ठीक है। C का वैल्यू क्या है, तो C का वैल्यू सॉरी सौ माइक्रोफैराड है, तो यहाँ पर लिख देते हैं सौ माइक्रोफैराड है, टेन टू पावर माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई किया, देन ये बनेगा v dash equal to two into में ten to power minus two, okay, ten to power भैया माइनस का सिक्स है और टू ये है तो माइनस का फोर बचा, ऊपर जाएगा तो प्लस का फोर हो जाएगा। So v dash equal to two into ten to power plus का टू बचेगा और v dash equal to two hundred हो जाएगा। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। We dash मतलब विभवांतर कितना हो जाएगा, दो सौ वोल्ट। धारिता देखो, जब प्लेटों के बीच की दूरी को कम किया जाता है धारिता बढ़ती है, और प्लेटों के बीच की दूरी को कम किया जाता है तो विभवांतर घटता है। प्लेटों के बीच की दूरी आधी की जाएगी तो धारिता दुगनी हो जाएगी, लेकिन विभवांतर आधा हो जाएगा। ठीक है, धारिता कितनी हो गई? दुगनी, 100 थी और धारिता कितनी हो गई? टू सी, मतलब 200 माइक्रोफैराड। और विभवांतर कितना हो गया? 400 वोल्ट था तो वोल्टेज कितना हो गया अब? 200 वोल्ट, आधा। बात क्लियर है? ओके, सो मेरे ख्याल से आप ये समझ गए होंगे। अगर नहीं एक बार में समझ में आया तो भैया थोड़ा सा पीछे करिए, इस वीडियो को बैक करिए, दोबारा इसको देखिए, फिर समझिए। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। इसको स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिएगा, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलेंगे और एक बहुत ही सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने आने वाला है। ठीक है, चलो। तू ही मेरी सब है सुबह है, तू ही दिल है मेरा। ओके, सो अगला क्वेश्चन क्या है? एक समांतर प्लेट वायु संधारित्र, एक समांतर प्लेट वायु संधारित्र की धारिता 3 माइक्रोफैराड है। कितनी भैया? 3 माइक्रोफैराड। समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता दी गई है 3 माइक्रोफैराड और वायु संधारित्र है, मतलब जब प्लेटों के बीच में वायु होगा। इसने बोला है, दोबारा मैं पढ़ रहा हूं, एक समांतर प्लेट वायु संधारित्र की धारिता 3 माइक्रोफैराड है, मतलब जब प्लेटों के बीच में वायु भरी होती है, अन्य कोई परावैद्युत माध्यम ना हो वायु के अलावा, तो इसकी धारिता कितनी है? 3 माइक्रोफैराड। ठीक है, तो जब वायु भरी हो तो वायु संधारित्र की धारिता को हम सी नॉट से लिख लें तो कोई दिक्कत नहीं है। धारिता को नॉर्मली सी से लिखते हैं, और जब इनके बीच में परावैद्युत पदार्थ ना हो, वायु होती है, तो सी नॉट लिख लेते हैं। ठीक है, तो सी नॉट इक्वल टू कितनी है? 3 माइक्रोफैराड। इसके बीच में क्या भरी हुई है? समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों के बीच में वायु भरी हुई है। ठीक है, अब बताया गया के परावैद्युतांक तथा तीन बटे चार मोटाई की प्लेट को जब समान संधारित्र की प्लेटों के बीच रखते हैं तब संधारित्र की धारिता 6 माइक्रोफैराड हो जाती है। 6 माइक्रोफैराड धारिता हो जाएगी कब? जब प्लेटों के बीच में के परावैद्युतांक वाली पट्टी रखेंगे और जिसकी मोटाई कितनी है, मोटाई दी गई है three D upon four. Okay, मोटाई की प्लेटों के जब संधारित की प्लेटों के बीच रखते हैं तब संधारित्र की धारिता 6 माइक्रोफैराड हो जाती है। के का मान ज्ञात करना है आपको, क्या ज्ञात करना है? के का मान ज्ञात करना है। के मतलब परावैद्युतांक। ये भाई फिर अंक कुछ गड़बड़ कर रही है, कोई बात नहीं है, इसको रख ही देते हैं। ओके, तो आपको क्या ज्ञात करना है? के परावैद्युतांक, के का मान ज्ञात करना है और बताया जहां डी संधारित्र की प्लेटों के बीच की दूरी है। डी क्या है? संधारित्र के प्लेटों के बीच की दूरी। जब मैं इस क्वेश्चन को आपको समझा रहा हूं, पहले क्वेश्चन को समझिए, उसके बाद में ही सॉल्व करेंगे। ठीक है, उसने क्या बोला है? एक समांतर प्लेट संधारित्र है भाई, समांतर प्लेट संधारित्र है, इस पर प्लस क्यू आवेश मान लिया होगा इस तरह से, इधर माइनस क्यू आवेश होगा, दोनों प्लेटों के बीच की दूरी डी है, ठीक है। अब इसकी जो धारिता, अभी इनके बीच में जब वायु है तो इसकी धारिता बताई गई है तीन माइक्रोफैराड है। अब बताया गया जब इनकी प्लेटों के बीच में के परावैद्युतांक वाला कोई माध्यम रखा जाएगा, और वो भी पूरी जगह में नहीं, कुछ जगह पर आंशिक रूप से भरा जाएगा, इसे के परावैद्युतांक वाला माध्यम रख रहे हैं, के परावैद्युतांक वाला माध्यम रख रहे हैं जिसकी मोटाई क्या है, इस परावैद्युतांक माध्यम की जो मोटाई है, मतलब जो पट्टी रखी गई है इसकी मोटाई दी गई है three D upon four. Okay, इसकी मोटाई क्या है, थ्री डी अपान फोर है। तो अब आपको के का मान ज्ञात करना है। अब नहीं, इस स्थिति में जब ये परावैद्युतांक पट्टी रख दी जाती है तो अब इसकी धारिता तीन नहीं, अब तीन माइक्रोफैराड तो पहले थी जब वायु भरी थी इसके बीच में, जब के परावैद्युतांक वाली पट्टी और थ्री डी बटे चार मोटाई की पट्टी रखी गई है तो इसकी धारिता इसने बताया छह माइक्रोफैराड हो जाती है। कितनी? छह माइक्रोफैराड। जब धारिता वाली पट्टी रखी गई तो धा, जो धारिता हो गई है तो कितनी हो गई है, छह माइक्रोफैराड हो गई है, ठीक है, ओके। इसके बाद में अब आपको बताना है कि के का मान क्या है। ओके, चलो, आपको जैसे ये आपके सामने चित्र आएगा तो मैंने एक डेरिवेशन करवाया था, आपने देखा होगा, हमसे अगर पढ़ा होगा पूरी फिजिक्स तो आपको समझ में आया होगा कि आपके सामने तुरंत वो फॉर्मूला आ गया होगा जो मैंने डेरिवेशन एक करवाया था। अगर नहीं देखा है तो फिर भी मैं आपको बताता हूं। जब समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता की बात करते हैं प्लेटों के बीच में, ध्यान से देखिए, जब प्लेटों के बीच, मान लिया ये समांतर प्लेट संधारित्र है, ठीक है, समझना ध्यान से समझना जरा, समांतर प्लेट संधारित्र है और प्लेटों के बीच की दूरी कितनी है, डी, ठीक है, प्लेट का क्षेत्रफल है ए और बीच में भरी है वायु, ठीक है, वायु हो या निर्वात हो, तो इसकी धारिता का फॉर्मूला होता है सी बराबर में A epsilon naught upon D, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है, जिससे हम सी नॉट से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वायु या निर्वात होता है तो हम सी नॉट लिख लेते हैं धारिता को, ठीक है। इसके बाद में अगर यहां पर वायु ना हो और इसके पूरे जगह में के परावैद्युतांक की पट्टी रख दी जाए, पूरे स्थान में, कोई स्थान छोड़ना नहीं है, पूरे में भर देना है के परावैद्युतांक वाला माध्यम, तो इस स्थिति में धारिता का फॉर्मूला होता है सी बराबर में ए एप्सिलॉन नॉट के साथ में के आ जाता है अपान में डी। यहाँ पर के क्या है, उस परावैद्युतांक, मतलब परावैद्युत पदार्थ का परावैद्युतांक। ओके, ये हो गया।
जब पूरे स्थान में हो। लेकिन यहां पर क्या कहा गया है, यहां पर, यहां पर ये जगह यहां पर छोड़ दी गई है, यहां पर परावैद्युत पदार्थ की पट्टी नहीं है, ये जगह छोड़ दी गई है, यहां भी परावैद्युत पदार्थ की पट्टी नहीं है। इसका मतलब है आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ रखा हुआ है। और जब आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ रखा हो तो इसके लिए फॉर्मूला क्या होगा, मान लिया कि ये आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ रखा गया है और इस परावैद्युत पदार्थ की जो मोटाई है जिसे हम टी लिख रहे हैं, क्या लिख रहे हैं, टी, टी से हम इसकी मोटाई लिख रहे हैं। तो इसके लिए फॉर्मूला होता है धारिता का ए एप्सिलॉन not अपान में D minus T plus T upon K, ये फार्मूला होता है भाई। और ये डेरिवेशन भी हमने आपको पढ़ाया हुआ है, ठीक है। तो ये फार्मूला होता है ए एप्सिलॉन not अपान में D minus T plus T upon K, ठीक। अब इस फॉर्मूले का इस्तेमाल हमें करना है यहां पर, क्योंकि यहां पर आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ भरा हुआ है, ठीक है। चलो यहां पर भाई अब आप बता सकते हैं क्या कि टी का मान क्या है। तो टी का मान क्या बताया गया है, तो टी का मान हम कह सकते हैं ये मोटाई दी गई है three D upon four, okay, और ये तो डी है मोटाई, कोई दिक्कत ही नहीं है। अब धारिता का फॉर्मूला लगाइएगा। धारिता का फॉर्मूला क्या है, तो ध्यान से देखिएगा, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता जब के परावैद्युतांक वाली पट्टी टी मोटाई की रखी हो, ठीक है। तो इसके लिए धारिता का फॉर्मूला क्या है, C equal to A epsilon naught upon में D minus T plus T upon K, okay, इतना लिख दिया। चलो हल करते हैं। ए एप्सिलॉन not अपान में d minus T, T का मतलब क्या है, तो टी का मतलब है three D, three D upon four plus T, T का मतलब है थ्री डी अपान फोर और बटे में के भी है तो के लिख दिया, ओके। इसको और हल करते हैं तो सी बराबर में क्या हो जाएगा, ए एप्सिलॉन not अपान में चार और डी का मल्टीप्लाई तो फोर डी से थ्री डी जाएगा तो वन डी बाई फोर बचेगा और प्लस का three D upon four K बचेगा, ओके। और थोड़ा कैलकुलेट करते हैं इसको तो क्या बन जाएगा भैया, सी बराबर में ए एप्सिलॉन not upon common यहाँ पर मिल जाएगा एप्सिलॉन डी, ठीक है, कॉमन मिलेगा डी, तो यहाँ पर और, और फोर भी अपान में फोर भी मिलेगा कॉमन, ठीक है। तो डी अपान फोर दोनों में कॉमन मिलेगा, क्या बचेगा यहाँ पे, तो यहाँ पर जो बच जाएगा डी अपान फोर चला गया तो यहाँ पर वन बचेगा और यहाँ पर डी अपान फोर चला गया थ्री अपान के बचेगा, क्या बचेगा थ्री अपान के। इतना समझ में आ रहा है ना। इसके बाद में आपको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे लिखा सी, इसको जरा हम अलग कर रहे हैं, ए एप्सिलॉन not अपान में डी, इसको मैंने अलग कर दिया ए एप्सिलॉन not अपान डी। इसमें जो बचा है वैल्यू वो क्या है, तो इसको हम लिख देते हैं वन, ऊपर तो कुछ नहीं है, वन अपान में है वन प्लस थ्री अपान के और अपान में ही दिया गया है यहाँ पर फोर, तो ये फोर पलट के आप ऊपर भी पहुँचा सकते हैं या फिर अभी हम यहीं पर फोर लिख देते हैं, ठीक है। ये अपान में फोर है। डी मैंने इसके साथ A epsilon naught upon D कर दिया है, वन के अपान में ये है और अपान में ही फोर है। ओके, ये फोर पलट के ऊपर भी जा सकता है। तो यहाँ पर A epsilon naught upon D, देखिएगा ये वाला value A epsilon naught upon D को हम सी नॉट कहते हैं, तो यहाँ पर हम सी नॉट लिखेंगे तो सी बराबर सी नॉट इंटू में फोर पलट के ऊपर जाएगा और अपान में क्या बचेगा, one plus three upon K. Okay okay, तो यहां पर अब हम क्या करने वाले हैं, सी का वैल्यू आपको पता है कितना है, छह माइक्रोफैरेड है, छह रखा। सी नॉट का वैल्यू क्या है, तीन माइक्रोफैरेड है, तीन रखा। अच्छा, माइक्रोफैरेड को यहाँ पर हमने चेंज नहीं किया है इसलिए क्योंकि हमें पता है कि यहाँ भी माइक्रोफैरेड है, यहाँ भी माइक्रोफैरेड है, माइक्रोफैरेड दस की पावर माइनस छः यहाँ भी लिखोगे यहाँ भी लिखोगे कट जाएगा, कोई मतलब नहीं यहाँ पर चेंज करो या ना चेंज करो, ठीक है। इंटू में फोर, ओके, इंटू में फोर और अपान में क्या है भैया, वन प्लस थ्री अपान के। ओके, अब इसको थोड़ा सा और कैलकुलेट करते हैं, इसको हम मिटा देते हैं, इसको भैया लिख लेना, ठीक है। अब इसको हम मिटा देते हैं, चलो क्या हो जाएगा, कैलकुलेशन तो आप कर ही लेंगे, फिर भी हम कर देते हैं। छः के साथ में वन प्लस थ्री अपान के का मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये बन जाएगा भैया छः के साथ में मल्टीप्लाई होगा आके one plus three upon K equal to तीन चक्कू बारह, छः उधर जाएगा अपान में, सो ये बन जाएगा सिक्स ट्वेल्व का हम कैंसिल आउट करेंगे, टू बचेगा, तो one plus three upon K equal to two, one उधर कर देंगे three upon K equal to two minus one, अर्थात three upon K equal to one, और के वन जा के, तो उससे के इक्वल टू आया थ्री। तो ये के का वैल्यू आपको जो निकलवा रहा था कि उस परावैद्युतांक का वैल्यू फाइंड आउट करिए, तो आपके सामने आंसर आ गया है तीन। ओके, तो मेरे ख्याल से आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा, बस आपको दिक्कत हुई होगी तो ये फार्मूले में कि आपको फार्मूला नहीं पता होगा, मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन करने का प्रयास किया है। अगर आपने फॉर्मूलों को समझ लिया है तो कोई दिक्कत ही नहीं है भैया। टी का वैल्यू उसने दे ही दिया था, के का वैल्यू फाइंड आउट करवा रहा था, थोड़ा सा कैलकुलेशन किया और आराम से हमने आंसर लिया है, ठीक है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मेरे ख्याल से आपको इस तरह से आराम से क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे, मुझे उम्मीद है, ठीक है। एक आगे के क्वेश्चन की बात अब हम नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर मेरे सामने क्वेश्चन समाप्त हो चुके हैं, ठीक है। तो यहीं तक रखते हैं। ये सारे क्वेश्चन थे चैप्टर नंबर टू के। ऑलरेडी तीन चार वीडियो हमने अपलोड किए हैं चैप्टर नंबर टू के, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको बताए, ठीक है। आज की क्लास में जो हमने क्वेश्चन देखे बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे, इनको भी आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ लेना है, ठीक है। इसी कॉन्सेप्ट पर बेस अन्य क्वेश्चन अगर आपको कहीं पर मिल जाते हैं तो इन क्वेश्चंस को भी, उन क्वेश्चंस को भी आप अपने आप ट्राई करिएगा सॉल्व करने के, ठीक है। आप अनसॉल्व उठाइए, कोई बुक उठाइए, कहीं से भी क्वेश्चन मिलता है चैप्टर नंबर टू के सारे क्वेश्चंस लगा डालिए, बहुत ही आसानी से आप कर पाएंगे। अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो इंस्टा पर हमें फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां पर हमसे पूछ सकते हैं।
और साथ ही साथ में अगर आप पीडीएफ नोट्स पाना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel को जरूर ज्वाइन करिए, ठीक है। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट छोड़िएगा, क्योंकि आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है और इसी मोटिवेशन के साथ में फिर हम आपके सामने आते रहते हैं आप लोगों को पढ़ाने के लिए, ठीक है। तो चलो इसी के साथ में मिलते हैं अगली क्लास में चैप्टर नंबर 3 के Numericals के साथ, ठीक है। और चैप्टर नंबर 3 के भी सारे Numericals हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से समझने का प्रयास करेंगे और उम्मीद है कि आप समझ ही पाएंगे, ठीक है। चलो आज क्लास में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय और पढ़ाई करते रहिए।